Good morning everyone. Today we read chapter third Pencil Bank. आपको चैप्टर के बारे में बताया गया है। नई चीज़ें लेना सबको अच्छा लगता है। लगता है ना? आप सभी को भी अच्छा लगता है कि मेरे पास नई पेंसिल हो, नया बॉक्स हो, नया पेंसिल बॉक्स हो, नया लंच बॉक्स हो, नई वाटर बॉटल हो, नया बैग हो, तो सभी को नई चीज़ें लेना अच्छा लगता है। लेकिन चीज़ों को सही तरह से इस्तेमाल करना और संभाल कर रखना ज़रूरी है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपनी चीज़ों को यूज़ करने के बाद यहाँ वहाँ फेंक देते हैं और फिर जब घर पहुँचते हैं तो उनके मम्मा जब पापा जब बैग चेक करते हैं तो उनके बैग में कहीं इरेज़र नहीं मिलती है, कहीं पेंसिल नहीं मिलती है। कभी वो अपनी बुक्स और नोटबुक्स भी घर पर से ले जाते हैं, घर से ले जाकर स्कूल में छोड़ आते हैं। तो चीज़ों को इस्तेमाल करना और उन्हें संभाल कर रखना बहुत ज़रूरी है। आम तौर पर उपयोग कर लेने के बाद बची हुई चीज़ों को हम फेंक देते हैं। जैसे मान लीजिए पेंसिल यूज़ कर ली आपने और छोटी सी बची उसको फेंक दी, इरेज़र यूज़ कर ली, उसके बाद थोड़ी सी बचेगी तो आपने फेंक दी कि घर पे जाएँगे मम्मा पापा से बोलेंगे थोड़ी सी बची थी इरेज़र वो खो गई और आप मुझे न्यू दिला दीजिए। करते हो ना आप लोग ऐसे? हाँ, तो ये बैड मैनर्स हैं। तो आम तौर पर उपयोग कर लेने के बाद बची हुई चीज़ों को हमें फेंकना नहीं चाहिए। ज़रा सोचें अगर उसका कुछ और उपयोग हो सकता है। ओके, तो क्या हुआ, आपको स्टोरी पढ़ा रहे हैं आगे। एक पेंसिल बैंक की स्टोरी है ये। जब आपके स्कूल में छुट्टी की घंटी बजती है तो कैसे बजती है? ट्रिन टन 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 टन। तो वैसे ही इन बच्चों के स्कूल की स्कूल बेल भी बजी, घंटी बजी छुट्टी की। तो स्कूल की छुट्टी की घंटी बजी जब, तो सभी बच्चे अपना अपना बस्ता लेकर तेज़ी से बाहर भागे, जैसे आप लोग भागते हैं ना, जैसे ही हॉलिडे की बेल बजती है और वैसे ही जल्दी से दौड़ लगाकर भागते हैं। फिर चाहे आप गिर जाएँ या आपका फ्रेंड आपका गिर जाए आपके धक्के से, लेकिन आप लोग तेज़ी से भागते हैं। देखते ही देखते कक्षा पूरी खाली हो जाती है। आपकी जो क्लास है वो पूरी खाली हो जाती है। इतनी ज़ोर से सारे एकदम निकल के भागते हैं। तो वैसे ही मुदित और विदिता, ये दो बच्चे थे जो कक्षा में ही थे। छुट्टी होने के बाद जब सारे बच्चे चले गए तो ये दो बच्चे क्लास में ही अंदर थे। माँ ऑफ़िस से लौटते समय उन्हें लेने आती थी। तो उस, उन लोगों की माँ लेने आती थी उन दोनों बच्चों को। रोज की तरह मुदित और विदिता नीचे गिरी हुई और मेज पर छूटी हुई पेंसिलें इकट्ठी करने लगे। वो लोग डेली क्या करते थे कि उनकी क्लास में जो भी सामान पड़ा हुआ उनको दिखता था तो वो कलेक्ट कर लेते थे। तो वैसे ही उनको रोज़ पेंसिलें मिली, मिला करती थी तो वो उन पेंसिलों को क्या करते थे, इकट्ठा कर लेते थे। फिर क्या हुआ आगे? तभी वहाँ किसी की सिसकियों की आवाज़ सुनाई दी। जब वो पेंसिलें इकट्ठा कर रहे थे बची हुई, छूटी हुई, तो उनको एक आवाज़ आई। जैसे आप लोग रोते हो तो सिसक सिसक के रोते हो ना, ऐसे करके, वैसे ही सिसकियों की आवाज़ उनको सुनाई दी। यह सिसकियों की आवाज़ कहाँ से आ रही है? जब मुदित ने देखा तो उसको लगा, सुनाई दिया कि ये सिसकियों की आवाज़ कहीं से आ रही है। तो सोचकर मुदित ने इधर उधर देखा। तभी उसकी नज़र कूड़ेदान पर पड़ी। उसने अंदर झांका तो हैरान रह गया। यह तो एक छोटी सी पेंसिल की आवाज़ है। उसने देखा डस्टबिन में कि एक पेंसिल पड़ी हुई रो रही है सिसक सिसक के। तो उसने पूछा, तुम क्यों रो रही हो? तो पेंसिल ने बोला, मुझे अजीज ने यहाँ फेंक दिया। अजीज एक लड़के का नाम था। तो वो बोल रही थी कि अजीज ने मुझे यहाँ फेंक दिया, अब मैं किसी काम की नहीं हूँ, मुझे अजीज के पास रहना अच्छा लगता है। किसने कहा? पेंसिल ने। किससे कहा? मुदित से।
इतने में माँ दोनों को लेने आ गई। दोनों को किसको? मुदित और विदिता की माँ उनको लेने आ गई। कक्षा के पंखे बिजली बंद करके बच्चे माँ के साथ चल दिए। देखिए कितने अच्छे बच्चे थे कि उनको इतना नॉलेज था कि हमें अपने कमरे की या अपने क्लासरूम की बिजली से चलने वाले उपकरण जैसे कि पंखा, बल्ब, ये सभी बंद कर देने चाहिए जब हम उसका उपयोग ना करें। तो आप सभी भी ये गुड हैबिट सीख सकते हैं कि जब भी आप क्लासरूम से बाहर निकलें तो अपने क्लास का फ़ैन और लाइट का स्विच ऑफ कर दें, या आपसे ना बने तो अपने टीचर से बोल दें। तो जब माँ आई तो बच्चे साथ में चले गए। रास्ते में मुदित छोटी पेंसिल के बारे में माँ को बताने लगा। विदिता ने भी बताया कि उनके बहुत से साथी पेंसिल छोटी हो जाने पर फेंक देते हैं। इतनी सारी पेंसिलें इकट्ठी हो गई हैं हमारी कक्षा में, क्या करें? विदिता ने पूछा। किससे पूछा? माँ से। माँ ने समझाया, अपनी कक्षा में एक पेंसिल बैंक बना लो। जिस दिन कोई बच्चा किसी कारणवश पेंसिल बॉक्स ना लाए तो बैंक से पेंसिल उधार ले ले, फिर वापस जमा कर दे। तो उन लोगों ने क्या किया, एक बॉक्स बना लिया जिसका नाम रख दिया पेंसिल बैंक। तो उसमें सारी पेंसिल्स को वो कलेक्ट कर लेते थे, इकट्ठा कर लेते थे। किस लिए? कि जब कोई अपना पेंसिल बॉक्स घर छोड़ आया और उसको अगर चाहिए तो वो उसको पेंसिल दे दिया करते थे। आगे क्या हुआ? यह सुझाव सुनकर तो मुदित और विदिता की आँखों में चमक आ गई। मतलब वो बहुत खुश हो गए कि हाँ, ये करना बहुत अच्छा रहेगा। अगले दिन वे एक खाली डिब्बा स्कूल ले गए। उनमें सब पेंसिलें रख दी जो उनको मिला करती थीं। एक दिन अजीज कक्षा में उदास बैठा था। विदिता ने कारण पूछा कि क्यों भाई, तुम उदास क्यों हो? तो अजीज बोला, आज मेरा पेंसिल बॉक्स घर पर ही रह गया, क्या करूँ? विदिता ने पेंसिल बैंक उसके सामने रखा और बोली, परेशान मत हो, यह हमारा pencil bank है। यहाँ से पेंसिल उधार ले सकते हो। किसने बोला? हाँ, अजीज ने बोला। किससे? विदिता से कि आज मैं छोड़ आया हूँ अपना पेंसिल बॉक्स घर पर। तो उसने बोला, कोई बात नहीं, इस pencil bank से तुम उधार ले सकते हो पेंसिल को।